नमस्कार दोस्तों मैं परमकु स्वाह अब सबका स्वाद करता हूँ एक और नई वीडियो में और दोस्त आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं पारा मी लाइब वीडियो चैट अप्लिकेशन के बारे में और दोस्त यह एक डेटिंग अप्लिकेशन है तो डेटिंग अ है इस application का और address में यहां पे सिर्फ US लिखा गया है overall अगर हम बात करने तो देखे 4.3 की रेटिंग चली इस application की और 5 million plus downloads हो चुके हैं इस application के यानि की बहुत ज्यादा user है इस application पर ठीक है दोस्त अब इसको use कर से करना यह सारा कुछ यहां पर हम देख लेते हैं करके और यहां से पैसे कमाने हैं वो भी हम सारा कुछ बात करेंगे लेकिन प्रीज अगर आप यह सब कुछ जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखें और वीडियो सूर करने से बदे एक छोटा सा इंस्टॉल कर लें इंस्टॉल कर लेने के बाद इसको उपन करते हैं और उपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा थोड़ा सा यह अप्लिकेशन टाइम जरूर लेगा क्योंकि फर्स टाइम है और यहां पर देखिए इसको अब जो सारी जो इसके मतलब कि जो टर्म कंडिशन सोते हैं उसको आप एक बर पढ़ जरूर लें और उसके बाद देखिए यहां पर हम सबको अलोग कर देते हैं जो भी परमिशन से इसको चाहिए और उसके इसाब से यहां पर आप अलोग कर दें ताकि यह अप्लिकेशन ठीक स और क्या आपको यहां पर सेटिंग रखता है वो आप यहां पर कर सकते हैं इसके बाद हम कुछ देख लेते हैं यहां पर जैसे सबसे पहले हम डिसकोवर पे हैं और यहां पर कुछ और यहां पर जैसे कि यह सर्ज के लिए दिया गया है उसके बाद यहां पर यहां पर यूजर उनसे बात करने का और उतने दिर में अपगो, प्रमाई कि आप उनसे don actually event करना चाहते हैं, प्रमाई करने का अगर अगर करना चाहते हैं, तो आपको online when पडिए थि और उसके बाद आप बात कर लोगे. अगर नहीं pay करोगे तो फिर वो next person के पास call चली जाएगी उस next match हो जाएगा इसके अलबा यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर message का option है ठीके दोस्त तो यहाँ पर officially इस application के तरफ से कोई भी message आए तो वो या फिर अगर आपके friends से कोई भी chat होती है तो वो दोने message आपको यहाँ पर देखेंगे इसके अलबा अगर आप किसी से वीडियो call करते हैं या वीडियो chat करते हैं तो उसकी सारी history भी आपको यहीं पर देख जाएगी इसके अलबा सबसे last में आपको यहाँ पर अपना profile होता है तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं आपकी profile photo आपको यहाँ पर upload कर लेना है login भी कर लेना है क्योंकि अभी हमने यहाँ पर login नहीं किया सिरफ guest के ID खुली हुई है और यहाँ पर देखें account का information है तो account का information जो होता है वो सबसे ज्यादा main होता है यह देखिए अगर आपको यहाँ पर hosting लेना होना तो यह user ID जरूर काम में आता है और इसी का photo भेजना होता है अगले user के पास ठीक है तो यह आपको अपने पास note करके रख लें इसका लोग यहाँ पर देखें कुछ setting का option है तो account में अगर किसी को आप block करते हैं पर कोई feedback देना चाते हैं privacy देखना चाते हैं इस application की तो यह सारा कुछ आपको यहाँ से देखने को मिल जाएगा यह देखें करीब 800 रुपेक अगर आप रिचार्ज करते हैं तो 560 आपको diamonds मिलते हैं ठीक है दोस्त और पर call आपको कितने पे करना पड़ेगा वो हमें आगे जागे पता चल जाएगा उसके लिए अब सबसब पहले यहाँ पर हमें काम करते हैं कि login कर लेते हैं ताकि अगर कुछ और भी setting होती है तो वो भी हमारे सामने clear हो जाए यह देखे जैसे Gmail की ID से हमने यहाँ पर login के लिए apply कर दिया और उसके बद फिर से यह थोड़ा सा time ले रहा है और फिर यहाँ पर हमारी ID जैसे एक तरह से create हो चुकी है यह देखिए हमारी profile photo आगया नाम आगया और यहाँ पर कुछ भी अगर आप change करना चाते हैं तो यह देखिए जैसे आप gender male female जो भी select करना चाते है यह date or birth एड़ करना चाते है प्रोफाइल फो चेंज करना चाते है नाम दिखाई दे रहे हैं जैसे यह फिल्पाइंस इंडिया ठीक है लगबग यह जैसे यह तो यहां पर यह देखिए वैतनाम मतलब आल ओवर वर्ल्ल आप कहा सकते हैं कि यहां पर यूजर हमारे सामने आए हैं और यहां पर अगर किसी से भी आपको बात करना है यहां पर तो अगर इन्होंने अप्लोड करी होंगी तो वह यहां पर होगा और अगर यहां पर कुछ प्राइवेट वीडियो वो होती हैं जिसको हम बाद में अनलॉक करते हैं मतलब कि अगर जैसे मैं यूजर हूँ मैं अगर वो वीडियो देखना चाहता हूं तो मुझे कुछ यहां प अगर इनको आप फ्रेंड एड करते हैं तो वो देखिए यहां पर आगया विद ओनली वन कोई यू कैन एड हीम और हर टू एज यूर फ्रेंड मतलब आपको इनको फ्रेंड भी एड करना चाहते हैं तो उसके लिए भी एक कोई आपको देना पड़ेगा ठीके तो और यह कि उस मैसेज का रिप्लाई आगया बट दुबारा अब हम इनको मैसेज नहीं कर सकते तो में बात यही होती है कि हमारे पास कॉईन होना बहुत ज्यादा जूरूरी है और कॉईन नहीं होगा तो हम किसी से यहां पर कुछ भी बात नहीं कर सकते अब यहाँ पे हम आके देख करेंगे तो ये दिखे मैचिंग होना शुरूरक और जैसे क्या पए दिखा रहे हैं ठीक है लेकिन आप इंको कुछ भी मैसेज करोगे कि तो ये दिखे यहां पर मैच हो गया सबसे पहले यहां पर मैच होना जरूरी तो मतलब वो सिरफ जो 10 सेकंड का जो वीडियो का टाइम मिला हुआ ना उसमें सिरफ यह है कि आप एक दूसरे को देख लो और देखने के बाद अगर आपको लगता है कि इनसे बात करना चाहिए तो उसके बाद कोईन पे करना शुरू करो और उनसे बात करना शुरू करो ठी देख लो उसके बाद आप डिसाइड कर लो कि अगर आप इनसे बात करना चाहते हो तो फिर आगे पे करो 30 कोईन्स पर मिनट जो हैं और उसके बाद आप बात करो और अगर आपका इंटरस्ट नहीं है तो वहीं से आप बैक हो जाओ तो कई लोगों को यह लगता होगा कि य उसके बाद उनकी income होती है तो ठीक है दोस्त अब यहाँ पर आपको कुछ यह भी पता चल गया होगा कि यहाँ पे पैसे कमाते हैं तो कैसे कमाते हैं और वैसे मैं आपको थोड़ा सा अब डिटेल में बता दूँं कि दोस्त जो यहाँ पर काम करते हैं तो mostly यहाँ पर लड क्योंकि यह boy की ID है तो यहां पे कोई भी live का option नहीं दिखेगा लेकिन जो लड़कियों की ID होता हो उसमें live का option आएगा और वो live हो जाएगा यहां पे जब वो live होंगी तो उसके बाद जो भी मतलब male viewers आएंगे वो ऐसे उनको देखेंगे देखने के बाद अगर उनका profile ठीक लगता है यहां पे चाहे यहां पे on cam में आके यहां पे कहीं सभी ठीक लगता है profile तो उनसे बात करना चाहेंगे और बात करने के लिए उनको 30 coins पे करने पड़ेंगे ठीक है तो लड़कियां उ hosting लिया होता है तो यहां पर जैसे coins के form में 30 coins deduct हो जाएंगे लेकिन उनको किसी और form में वह सकता है diamond के form में या फिर coins या beans किसी भी form में उनको कुछ receive होगा और वो सारा collect करने के बाद weekly या 15 days बाद उनका payment आ जाएगा तो यह तरीका होता है दोस्त यहां पर hosting करने का ठीक है उसके लिए उनको किसी ना किसी agency से जुड़ना पड़ेगा hosting लेना पड़ेगा और तब यहां पर काम कर सकते हैं तो दोस्त यह है सारा concept इससे application का मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा फिर भी कोई doubt रहता तो नीचे आप comment करके जुरूर पूछे मैं उस